हेलो एवरीवन, आज है थर्ड अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vedanta के बारे में। देखिए, Vedanta के शेयर में आज अच्छी तेजी आई है, तीन परसेंट की बड़ी रफ्तार इसने दिखाई है। बाजार भी आज अच्छे मूड में था, बाजार में भी हमें तेजी देखने को मिली और Vedanta ने डिविडेंड जब से अनाउंस किया है तब से तेजी है। और जब इन्होंने डिविडेंड अनाउंस किया था तब मैंने वीडियो बनाकर बताया भी था कि अब ये जब तक डिविडेंड पे आउट नहीं होता तब तक जाता, मतलब जो एक्स डेट है जब तक वो नहीं आएगी तब तक ये भागेगा। लेकिन जिस दिन खत्म हुआ ये जितना डिविडेंड अनाउंस किया है उतनी गिरावट दिखाएगा। वीडियो में बातचीत करेंगे कि गिरावट कब देखने को मिलेगी और क्या हो सकता है यहाँ पर। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vedanta टू एटी थ्री रुपीज़ का शेयर, तीन परसेंट की तेज़ी पिछले एक महीने में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे था जब डिविडेंड अनाउंस करने की बातचीत चल रही थी, इसने रफ्तार पकड़ना शुरू कर दिया। जैसे ही अनाउंस हुआ अब भाग रहा है ये। हालांकि बीच में एक गिरावट आई थी, इकतीस तारीख को गिरावट थी यहाँ पर, लेकिन अब वापस तेज़ी आ चुकी है। फ्राइडे को देखा जाए तो जितनी गिरावट थी उससे ज़्यादा कि आज हमें यहाँ पर तेज़ी देखने को मिल चुकी है Vedanta के शेयर में। Vedanta पिछले एक साल में देखो तो बत्तीस परसेंट की गिरावट है, लेकिन अगर मैं इसके डिविडेंड को भी काउंट करूंगा पिछले एक साल के, तब गिरावट उतनी ज़्यादा नहीं है। हालांकि है फिर भी गिरावट, लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर देखो जो शुरुआती दौर में गिरावट थी वो रशिया यूक्रेन क्राइसिस की वजह से थी, बाद में बड़ा डिविडेंड पे आउट किया उसकी वजह से आई, बाद में सरकार ने बड़ा टैक्स लगाया उसकी वजह से आई, लेकिन बाद में धीरे धीरे भागना शुरू कर दिया। अभी गिरावट कब आएगी यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर हम बात करने जाए तो कंपनी ने डिविडेंड कितना अनाउंस किया है, तो अनाउंस किया है बीस रुपये पचास पैसे का, और जो एक्स डेट है वो है सिक्स्थ अप्रैल। तो यहाँ पर मैं आपको सेम इसको एग्जांपल लेके कम अगर हम देखें तो हिंदुस्तान जिंक की अगर हम बात करें तो हिंदुस्तान जिंक अगर आप देखोगे तो तीन सौ अट्ठाईस रुपये का था ये अट्ठाईस को, और उनतीस को सीधा आ गया दो सौ निन्यानवे पर, मतलब सीधा गिर गया ये ट्वेंटी नाइन रुपीज़ तक गिर गया ये एक ही दिन में। और गिरावट की वजह थी ट्वेंटी नाइन्थ को क्या था, डिविडेंड। तो यहाँ पर हम ये मान के चलेंगे कि छः तारीख को Vedanta का जो शेयर है वो भी आपको बीस से बाईस रुपए तक की गिरावट दिखाता हुआ नजर आ सकता है छः तारीख को। तब तक भागेगा क्योंकि कोई बेचेगा नहीं, पहली चीज, ठीक है, हर कोई अब डिविडेंड के लिए बैठेगा, लेकिन जैसे ही डेट खत्म हुई उसी दिन बिकवाली आएगी, ये तय है यहाँ पर। और Vedanta ने भैया पैसा देखो कितना डिविडेंड दिया इसने, एक साल में सौ रुपए का डिविडेंड पे कर चुका है ये, सौ रुपए का डिविडेंड। यहाँ पर अगर हम बात करने जाए इसकी हिस्ट्री को अगर हम खंगालें तो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में कंपनी ने एक सौ रुपये पचास पैसे का डिविडेंड पे किया है।
तो ये बहुत बड़ा डिविडेंड है, ये कह सकते हो आप, काफ़ी बड़ा डिविडेंड ये कह सकते हो कि Vedanta ने पे किया है। और देखो Vedanta जो खेल रहा है ना, वो डिविडेंड पे खेल रहा है। Vedanta के ऊपर कर्जा है, बहुत सारा कर्जा है, और उस कर्जे की रीपेमेंट भी बहुत जल्दी होनी है, और उसके लिए Vedanta को चाहिए पैसा। तो उन्होंने क्या किया, पहले हिंदुस्तान जिंक से पैसा निकाला, जनवरी में अगर आप देखो तो तेरह रुपये डिविडेंड के फॉर्म में निकाल लिए, बाद में छब्बीस रुपये और निकाल लिए। तो यहाँ पर तकरीबन दस हज़ार पाँच सौ करोड़ जितना पैसा इसने सिर्फ हिंदुस्तान जिंक से निकाल लिया, वो भी इसी चार महीने के अंदर। तो ये बहुत बड़ी बात है। अब अब बारी है Vedanta की, तो Vedanta से भी पैसा निकल रहा है। पहले बारह रुपये पचास पैसे निकाले, अब फिर बीस रुपये पचास पैसे, तो कुल मिलाकर इसने कितने रुपए निकाले, तैंतीस रुपये निकाल लिए इसने यहाँ पर डिविडेंड के फॉर्म में। और ये बहुत बड़ा अमाउंट है, ये देखा जाए तो Vedanta बहुत बड़ा अमाउंट निकाल रहा है। और इस पैसों का क्या करेंगे, जो कर्जा है, जो रीपेमेंट्स होनी है, उसमें इस्तेमाल किया जाएगा। According to money control user तेरह परसेंट लोग कह रहे हैं कि बेचो और भाग जाओ, पचासी परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। और यहाँ पर आप रेवेन्यू के बारे में देखें तो बड़े जंप्स हमने देखे जरूर थे, और रेवेन्यू में जो तेजी आई थी, कई सारी मेटल कंपनियां भाग गई थी दो हज़ार बाईस फाइनेंशियल ईयर में। क्यों? क्योंकि चाइना लॉकडाउन में था, और चाइना लॉकडाउन में था तो सारी डिमांड यहाँ पर आ गई। लेकिन अब चाइना खुल रहा है तो अब भैया हालत थोड़ी सी ख़राब हो रही है, और यही वजह है कि इनके रेवेन्यू अगर आप देखो तो धीरे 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 कम हो रहे हैं। लेकिन कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है, कुछ वक्त के लिए ये डेंट लगेगा, लेकिन वापस से बाउंस बैक करेगा, अच्छा बाउंस बैक करेगा रेवेन्यू में भी और प्रॉफिट्स में भी। सेम चीज़ प्रॉफिट की भी हो रही है। पाँच हज़ार आठ सौ करोड़ का जो प्रॉफिट था वो घट के नीचे की तरफ आ रहा है, लेकिन अब धीरे धीरे बढ़ना चाहिए इनका प्रॉफिट भी। Vedanta को लेकर अगर हम बात करने जाए तो Vedanta का जो पी रेशियो है वो सात का है, सेक्टर पी साढ़े बारह तेरह का है, तो अभी भी सस्ता कह सकते हो आप इसको। सत्तावन परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करें। और, और अगर हम बात करने जाए होल्डिंग को लेकर तो यहाँ पर एक और प्रॉब्लम है, और वो है प्रमोटर की होल्डिंग है ज़्यादा लेकिन गिरवी पड़ी है। 69.69% की होल्डिंग है, लेकिन सब कुछ गिरवी रखा है। 1.19% है म्यूचुअल फंड्स के पास, 9.85% है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, 7.90% की होल्डिंग है एफआईएस के पास, रिटेल्स और अदर्स के मिलाकर होल्डिंग जो है वो बनती है 11.37%। उनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 8.41% की होल्डिंग लेकर यहाँ पर बैठे हुए हैं। ओवरऑल Vedanta देखो है तो अच्छी कंपनी और बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, ठीक है, और डिविडेंड से बहुत सारा पैसा लोगों का बना है। अगर हम एक साल में अगर आपको बत्तीस परसेंट की गिरावट दिख रही है तो पाँच साल में आपको यहाँ पर जहाँ था वहीं पर आ चुका, लेकिन पाँच साल में जो डिविडेंड पे किया है वो बहुत ज़्यादा पे किया है। अगर आप देखो तो कोविड के दौरान ये आपको पैंसठ रुपये से भी कम प्राइस पे मिल रहा था, और वहाँ पर मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन थी। अगर आप चाहो तो मेरे पिछले वीडियो को जाके चेक कर सकते हो, जब शेयर पैंसठ पे था, सत्तर पे था, पचहत्तर पे था, कई सारे वीडियो से खरीदो और भूल जाओ, खरीदो और भूल जाओ। और यहाँ पर आप देखो अगर जिनकी बाइंग पैंसठ सत्तर रुपए के आसपास की थी, इवन सौ रुपए के भी नीचे की जिनकी बाइंग थी Vedanta में दो हज़ार बीस में, उनको भैया 2022 मतलब 2023 फाइनेंशियल ईयर में सौ रुपये तो का तो सिर्फ डिविडेंड मिल चुका है, ठीक है। उससे पहले के साल का डिविडेंड अगर आप काउंट करो वो एक्स्ट्रा, उससे पहले के कुछ क्वार्टर्स का गिनो तो वो एक्स्ट्रा, और अभी जिस प्राइस पे शेयर ट्रेड करें वो आपका एक्स्ट्रा प्रॉफिट। तो देखा जाए तो फ़ायदा तो है जिन लोगों की बाइंग निचले लेवल पर है, ठीक है। जो हाई लेवल पर करके बैठे हैं उनका शायद थोड़ा बहुत लॉस हो रहा होगा, लेकिन फिर भी मैं मानता हूं कि वो भी रिकवर हो जाएगा। अभी Vedanta जिस दौर से गुजर रहे हैं, हाँ एक रिस्की दौर ज़रूर है, और जो पैसा इनको जुटाना है वो डेफिनेटली काफ़ी बड़ा पैसा भी है। और Vedanta चाहता था कि भैया इनका जो इंटरनेशनल जिंक असेट्स है वो बेच दे हिंदुस्तान जिंक को, बहुत बड़ा पैसा अगर यहाँ से आ जाता है इनके पास तो अभी स्टोरी कुछ और ही होती। लेकिन सरकार ने भैया ये डील होने नहीं दी। भले ही Vedanta हिंदुस्तान जिंक में प्रमोटर है, पैंसठ परसेंट की होल्डिंग भले ही Vedanta के पास है, लेकिन फिर भी सरकार की भी 29% की होल्डिंग हिंदुस्तान जिंक में, और सरकार ने बोला हम नहीं खरीदने देंगे, और इसकी वजह से Vedanta की हालत थोड़ी सी ख़राब हुई ज़रूर थी। लेकिन फिर भी मैं मान रहा हूं कि आने वाले दौर में Vedanta में और अच्छी खासी तेज़ी आप देख पाओगे। अभी देखो मैं यही कहूँगा कि खरीदारी करिए, बने रहिए, जाहिर सी बात है आपको डिविडेंड तो मिल जाएगा यहाँ पर, लेकिन इस चीज़ से आप इनकार नहीं कर सकते हैं कि भैया एक बड़ी गिरावट आपको देखने को मिलेगी। गिरावट से मतलब सिंपल है कि भैया प्राइस एडजस्ट होता नजर आएगा। 6 अप्रैल को गिरेगा Vedanta का शेयर और प्राइस सिंपली एडजस्ट होगा। गिरने से ऐसा नहीं कि बर्बाद है, एडजस्ट होगा। जो बीस रुपये, जो जो साढ़े बीस रुपये का डिविडेंड है उतना ही गिरेगा, मतलब 20 से 25 रुपए के बीच में गिरावट आपको देखने को मिलेगी। और यही कहूँगा मैं आपसे कि शॉर्ट टर्म की ये गिरावट होगी, लॉन्ग टर्म में दोबारा रिकवरी की तरफ भागेगा ज़रूर ये, क्योंकि अगर आप हिंदुस्तान जिंक को अगर हम देखेंगे तो ये गिरा ज़रूर था, ठीक है, बाद में अब धीरे धीरे भागने की कोशिश भी कर रहा है। तो ऐसा नहीं है कि Vedanta ख़राब कंपनी है, ये एक दो दिन गिरेगा, मतलब छः सात, बा-, बाद में फिर से अब तेज़ी की तरफ जाता नज़र भी आ जाएगा। और जहाँ तक बात है, जब अगर ये सस्ता होगा तो भैया अच्छे खासे मौके बनेंगे, और इस साल भी चांसेस ज़रूर है कि Vedanta और बड़े डिविडेंड अनाउंस करेगा। अप्रैल में पे किया है, मतलब पे करेगा, तो डेफिनेटली उसके बाद जून में भी अनाउंसमेंट आपको देखने को मिल सकती है, उसके बाद नवंबर में भी डिविडेंड पे आउट हो सकता है, और इसी तरीके का 20-22 रुपए का डिविडेंड पे आउट होगा ये, तो बड़ी बात है ये। और कंपनी इसी तरीके से मेरे हिसाब से जो पैसा बनेगा वो डिविडेंड के थ्रू ही बनेगा आने वाले दौर में भी, क्योंकि मुझे लगता है कि जो कंपनी है प्रमोटर, उनको पैसा चाहिए अपने कर्जे को चुकाने के लिए, और वो डिविडेंड के फॉर्म में ही निकालने वाले हैं यहाँ से। और इवन इसकी वजह से आपका भी जो पैसा बनेगा वो डिविडेंड के थ्रू ही बनेगा। लॉन्ग टर्म में अभी जो ग्राफ है वो शायद हो सकता है कि आने वाले कुछ महीनों तक या सॉरी कुछ सालों तक Vedanta का शेयर आपको ढाई सौ रुपये के आसपास ही नज़र आए, लेकिन डिविडेंड बहुत बहुत ज़्यादा निकलने वाला है यहाँ से। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vedanta के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.